नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों को कहानी सुनाने जा रहा हूँ एक शेर की और प्रकृति की कुछ नेचर के बारे में। एक शेर होता है, जंगल का राजा। वह एक वक्त सारे जानवरों को बुलाता है, मीटिंग रखता है और कहता है कि हमें जान, जंगल में कुछ जानवरों की ज़रूरत नहीं है। सारे जानवर भौचक रहते हैं, मगर वो उन्हें कारण बताता है कि देखो, मैं शिकार करता हूँ, आप ही लोगों को खाता हूँ, मगर उसके बाद हाइना आते हैं वहाँ पे, वल्चर आते हैं, वल्चर के बाद अर्थवर्म आते हैं, वो सारे लोग उस चीज़ को खा के खाते हैं, पचाते हैं। हमें इन लोगों को बाहर निकालना होगा जंगल से, हाइना, अर्थवर्म्स, वल्चर, ये सब बाहर चाहिए, क्योंकि अगर ये कम रहेंगे तो मैं शिकार भी कम करूँगा, मुझे ज़्यादा जानवरों को मारने का ज़रूरत नहीं होगा। सब जानवरों को लगता है कि ये बात तो हमारे हित में है, ठीक है, सब मिलके फैसला करते हैं कि हम ये सब जानवरों को बाहर निकाल देंगे। वल्चर का हमें कोई काम नहीं, अर्थवर्म का कोई काम नहीं और हाइना का भी हमें कोई काम नहीं है। वो बोलते हैं ठीक है राजा साहब, जैसा आप सही समझो आप वैसा कर दो। बाकी ये सब जानवर थोड़े से दुखी तो हो जाते हैं, मगर फिर वहाँ से चले जाते हैं। अब पारी आता है उसकी करनी उसकी भरनी। अब जंगल में सूखा पड़ने लगता है, अकाल सा आने लगता है। जंगल जो हरा भरा हुआ करता था, आज वो पूरा सुनसान और काला पड़ते जा रहा था, बंजर होते जा रहा था। शेर इसी टेंशन में जाता है, तालाब के पास बैठ के पानी पी रहा था कि ऐसा क्या हुआ है कि मेरा जंगल पूरा खाली होते जा रहा है, जानवर दूसरे जंगल के तरफ जा रहे हैं, मेरे पास तो यहाँ पे कोई बचा ही नहीं। तभी तालाब से क्रोकोडाइल यानी कि मगरमच्छ बाहर निकल के आता है। वो बोलता है क्या हुआ? वो बोल राजा उसे पूरा बात बताता है कि देखो यार ऐसा हो रहा है हमारे साथ, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। फिर क्रोकोडाइल उसे बहुत अच्छा से बताता है फूड चेन के बारे में, जंगल के फूड चेन के बारे में बताता है कि हम खाते हैं वो खाते हैं, इसी तरह से ये जंगल और ये प्रकृति काम करती है। राजा को समझ में आता है, वो फिर से जंगल में जाता है और फिर से मीटिंग बुलाता है। वो बोलता है कि मेरा जंगल जंगल जैसा भी है अच्छा है, आप सब लोग वापस आ जाओ, मैं अपनी गलती को सुधार करूँगा, उसे सुधारूँगा और आप लोगों को बताऊँगा। सारे जानवर धीरे धीरे करके वापस आना चालू हो जाते हैं। जब सारे आते हैं तो फिर से जंगल में पहले तो खुशहाली छाती है, उसके बाद हरियाली। इस तरह से करके शेर को भी लगता है कि मैंने आज अपने आप को ही नहीं सारे जंगल को बच बचाया है। हर एक जन ज़रूरी होते हैं, है ना। अगर कहानी अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर।